मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के भक्त हमेशा प्रभु के बारे में जानना चाहते हैं। आपने भगवान राम के बारे में बहुत सी कथाओं में पढ़ा भी होगा। हालांकि आज हम आपको भगवान राम के बारे में नहीं बल्कि उनके धनुष के बारे में बताने वाले हैं। हर पड़ाव पर श्री राम के साथ नजर आने वाले इस धनुष को चमत्कारी बताया जाता है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के धनुष का नाम कोदंड था। यही कारण है कि भगवान राम को कोदंड नाम से भी जाना जाता था। कोदंड का अर्थ बांस से निर्मित होता है। माना जाता है कि भगवान श्री राम के पास पाँच दशमलव पाँच हाथ लंबा धनुष था। इस धनुष को देवता धनुष भी कहा जाता था क्योंकि इसे जब भी छोड़ा जाता था वो कभी विफल नहीं होता था। एक दफा भगवान राम ने पिनाक धनुष को तोड़ा भी था। दरअसल भगवान शिव के पास एक बहुत शक्तिशाली धनुष हुआ करता था। शिव पुराण में बताया गया है कि यह धनुष बहुत विशालकाय था, इसलिए इसे कोई भी नहीं उठा पाता था, लेकिन भगवान राम ने इसे उठाकर तोड़ दिया था। कोदंड धनुष से छोड़ा गया हमेशा लक्ष्य प्राप्त करता था। इसी धनुष की मदद से भगवान राम ने लंका जाने के लिए समुद्र पर तीर छोड़े और उसके पानी को सुखा दिया था। राक्षसों का वध करते वक्त भी इस धनुष बाण ने प्रभु राम की बहुत मदद की। इस चमत्कारी धनुष के नाम से भारत में एक मंदिर भी बना हुआ है। पौराणिक कथाओं के मुताबिक रावण के पास भी एक धनुष था जिसका नाम पौलत्स्य था। ऐसा भी माना जाता है कि एक समय पर रावण ने भगवान शिव जी की आराधना कर उनसे पिनाक भी प्राप्त किया था, लेकिन रावण उसे धारण नहीं कर पाया था। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।